हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा नाश्ता जिसको बनाना बहुत आसान है और ये नाश्ता यकीन मानिए मैंने पहली बार ट्राई की और बहुत ही अच्छी बनी थी। घर में सभी को पसंद आई थी और बनाना बहुत सिंपल है, बहुत कम सामान में मैंने इस नाश्ते को बनाया है। तो आप इसको सिर्फ 10 मिनट में बना सकते हैं, घर में सभी को पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बोल में ले लिया है एक कप के करीब रवा या सूजी, आप जो भी बोलते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है एक टेबल स्पून मिलेट यानी कि रागी का फ्लोर, बहुत हेल्दी होता है तो आप डालिए, अच्छा टेस्ट भी आता है अच्छा और हेल्दी भी हो जाता है। अगर आप नहीं पसंद करते हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने डाल दिया है एक टेबल स्पून बेसन और यहाँ पे मैं चार टेबल स्पून के करीब दही डाल रही हूँ। दही आप घर का या बाहर का कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं जैसे कि बाहर वाला यूज़ कर रही थी तो थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया और उसे भी इसमें डाल दिया। अब इसे मिला देना है। थोड़ा सा पानी हम और भी ऐड करेंगे क्योंकि हमें इसका बैटर बनाना है। तो अच्छे से मिक्स कर लेना है और बैटर को आप देख सकते हैं फ़िलहाल जो इसकी कंसिस्टेंसी है इस तरीके की है। तो अभी हम इतना ही पानी डालेंगे और इसको 10 मिनट के लिए हमें रेस्ट करने देना है क्योंकि 10 मिनट के बाद ये फूल जाएगी। ये देख सकते हैं 10 मिनट के बाद ये इतना फूल गया है और पानी उतना ही है। अब हमें यहाँ पे डाल देना है प्याज। तो प्याज को मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में कट किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बंद गोभी। बंद गोभी का इस्तेमाल कीजिएगा, ये रेसिपी जो है बंद गोभी की है, बहुत ही अच्छी टेस्टी लगेगी और बहुत अच्छा बन के आता है। तो बंद गोभी बहुत ज़्यादा नहीं डाला है मैंने, दो हैंडफुल आप डाल सकते हैं और उसे भी लंबे लंबे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। अब डाल दिया था हरी मिर्च। इन सबको हमें मिला देना है, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिला देने के बाद अब हम यहाँ पर डाल देंगे जीरा। और एक छोटी चम्मच जीरा मैंने डाली है। अब डाल दिया है कलौंजी या फिर मंगरेला आप बोलते हो तो। फिर मैंने डाल दी है अजवाइन, पेट के लिए बहुत अच्छा होता है, टेस्ट के लिए अच्छा होता है, डाइजेशन में हेल्पफुल होता है। अब डाल दिया मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो पिंच के करीब हल्दी का पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जिंजर यानी कि अदरक, उसे हमें ग्रेट कर लेना है। ग्रेट करके जिंजर डालिएगा ना तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। जब आपके दांतों में जिंजर आता है ना, यानी कि अदरक जब आती है ना, तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो अदरक को ग्रेट करके डालिए। उसके बाद मैंने डाल दिया है यहाँ पे धनिया पत्ती और फिर इन्हें अच्छे से हमें मिला देना है। बहुत ही अच्छे से मिलाएंगे ताकि जितनी भी चीज़ें हमने डाली हैं इसमें, सब्जियां और मसाले, वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब हम थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल देंगे क्योंकि बैटर बहुत गाढ़ी है, तो इतना गाढ़ा बैटर हमें नहीं चाहिए। थोड़ा सा हमें थोड़ा लिक्विड वाली कंसिस्टेंसी चाहिए, लेकिन बहुत नहीं। आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी कैसी है, तो हमें ऐसा ही चाहिए। अब एक पैन ले लेंगे, उसमें हम डाल देंगे तेल। तो थोड़ा सा तेल डाल दीजिए, एक टीस्पून के करीब, बहुत ज़्यादा नहीं, और फैला दीजिए तवे पे, चारों तरफ से हमें फैला देना है और इसको थोड़ा गर्म होने देना है।
गर्म जब हो जाए तब हम बैटर को राउंड शेप में, यानी कि इडली या फिर जैसे आप चिल्ला बनाते हैं ना, उस शेप में फैलाना है। और बहुत मोटा मत रखिएगा, आप देख सकते हैं आ, मैं किस तरीके से फैला रही हूँ और बहुत मोटा मैंने नहीं रखा है, मतलब बहुत पतला भी नहीं रखना है और बहुत मोटा भी नहीं रखना है, मीडियम साइज़ का होना चाहिए। और इसको राउंड शेप में हमें फैला देना है, ठीक डोसा या फिर चिल्ला की तरह। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे धनिया का पत्ती। ये क्या है ना कि देखने में बहुत ही कलरफुल लगता है ये रेसिपी और टेस्ट भी बहुत अच्छा था। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वाइट वाला तिल, जो इसमें सीड्स बोलते हैं ना, सफ़ेद वाली तिल, वो मैं डाल रही हूँ क्योंकि इससे ना बहुत क्रंचीनेस आएगा नाश्ते में, देखने में भी सुंदर लगेगी ये नाश्ता। और इसके बाद जब एक तरफ पक जाए तो हम दूसरी तरफ इसको फ्लिप कर देंगे, यानी कि पलट देंगे और थोड़ा सा तेल इसमें ऐड करेंगे चारों तरफ से ताकि ये नीचे वाला पोर्शन भी अच्छे से सिक जाए और हमें इसे गोल्डन और क्रिस्पी होने तक सेक लेना है दोनों तरफ से। जितना आपको क्रिस्पी चाहिए उसके अकॉर्डिंगली आप सेक लीजिए। बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है और कितना टेम्पटिंग, कितना कलरफुल लग रहा है दोस्तों। और सिर्फ आप इसको 10 मिनट में बना लिए तो है ना ये मज़ेदार की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.